लूट लिया।
हाय हाय कम तुम भी नहीं हो जनाब कि हमको लूट लिया। कम तुम भी नहीं हो जनाब कि हमको लूट लिया। कहता है मेरा शबाब, कहता है मेरा शबाब कि हमको लूट लिया, कि हमको लूट लिया।
हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मैं आपका अपना अमरजोत हंस, आपका Hansmusichub चैनल के ऊपर स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपके लिए फिलिप्स के प्लेयर लेकर आया हूं, जो कि एक CASSETTE PLAYER है और एक है amplifier। और जो CASSETTE PLAYER है वो amplifier के बिना नहीं चलता है, तो वो फिलिप्स का एक ही सेट है, कॉम्बो में ही है, तो बहुत ही अच्छी कंडीशन में है। और वीडियो शुरू करने से पहले जो भी मेरे भाई इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और सबसे बड़ी बात बेल आइकन को दबाना मत भूलना, ताकि मैं जो भी नई वीडियो डालूं, नया लाइव करूं, वो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो इसका प्राइस रहने वाला है ओनली पंद्रह हजार रुपये विद शिपिंग। अगर कोई भी मेरा भाई इसको यहाँ पर हमारे विजिट करना चाहता है हमारे दूरी शहर में, मेरी शॉप में, तो आप वेलकम, आप आकर भी इसको बाय कर सकते हो, अदरवाइज हम पार्सल तो कर ही देंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और आपको दिखाते हैं CASSETTE PLAYER। तो दोस्तों ये आप देख सकते हो कि बहुत ही सुंदर प्लेयर आपके सामने पड़ा हुआ है और इसका मॉडल नंबर है A W five six nine stereo cassette deck. आप देख सकते हो कि फिलिप्स का और ये amplifier है और ये वाला CASSETTE PLAYER है। तो यहाँ पर आप बात करें तो यहाँ पर इजेक्ट यहाँ से ये ओपन होता है, बहुत ही स्मूथली वर्किंग कंडीशन है इसका। और यहाँ से पावर ऑन ऑफ का है, stop, recording, play, rewind, forward and pause. तो यहाँ पर लिखा गया है लॉन्ग लाइफ हेड्स, तो जो इसका हेड है वो लॉन्ग लाइफ ही चलेगा। और यहाँ पर electronic motor control, hydraulic eject, full audio shut off. तो ये आप देख सकते हो कि पूरा ही जो भी इसके अंदर फंक्शन है वो सभी इसके ऊपर मेंशन कर दिए गए हैं पहले से कंपनी की तरफ से। और अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर काउंटर है, ये भी वर्किंग कंडीशन में है। यहाँ पर रीसेट का बटन है और यहाँ पर रिकॉर्ड प्लेबैक लेवल डिस्प्ले, तो जब ये चलता है राइट और लेफ्ट ये इंडिकेटर दिए गए यहाँ पर, तो बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ पर फिलिप्स का लोगो और यहाँ पर डॉल्बी सिस्टम लिखा हुआ है और यहाँ पर हेडफोन लगते हैं इसके। और अगर इस तरफ बात करें लेफ्ट और राइट माइक्रोफोन्स, तो यहाँ पर माइक्रोफोन भी अटैच होते हैं, आप लेफ्ट भी कर सकते हो और राइट भी कर सकते हो। और यहाँ से मेटल सी आर जीरो टू, यहाँ से नॉर्मल और यहाँ से डॉल्बी इन आर, तो वॉइस का क्वालिटी बहुत शानदार बन जाता है। तो यहाँ पर लेफ्ट और राइट का रिकॉर्डिंग लेवल, ठीक है, मिनिमम मैक्सिमम ये यहाँ पर बहुत ही सुंदर इसका जो भी फ्रंट से पेंट है वो भी बिल्कुल अच्छी कंडीशन में पड़ा है। आपको कोई भी इसके ऊपर कोई ज़्यादा स्क्रैचेस देखने को नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अभी हम बात करते हैं amplifier की। तो amplifier में क्या है, इसका मॉडल नंबर है A H seven double four tuner amplifier. तो इसका क्वालिटी बहुत ही शानदार है और यहाँ से पावर ऑन ऑफ का बटन है और यहाँ पर हेडफोन दिए गए और यहाँ पर जो सारे का सारा रेडियो सिस्टम है, इसमें रेडियो भी वर्किंग कंडीशन में है और यहाँ पर फाइन ट्यूनिंग, बैलेंस, बेस और ट्रेवल और वॉल्यूम, तो ये पांच फंक्शन इसमें दिए गए हैं और इन पांचों फंक्शन को आप जब आप यूज़ करोगे तो इसका साउंड क्वालिटी बहुत ही शानदार बन जाता है। और ये वाला प्लेयर amplifier के बिना नहीं चलता है। अगर हमें cassettplayer चलाना है तो यहाँ पर टेप का बटन प्रेस करना पड़ेगा और यहाँ पर काउंटर आपको अगर यूज़ करना है तो काउंटर का भी बटन आपको प्रेस करना पड़ेगा। अगर आपको इसके ऊपर ग्रामोफोन प्लेयर चलाना है तो फिर आपको फोनों पे प्रेस करना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पर एम डब्ल्यू और एस डब्ल्यू के बटन दिए गए हैं। तो यहाँ पर रेडियो का जो भी सिस्टम है ये वाला, ठीक है, तो यहाँ से आप रेडियो की सिलेक्शन कर सकते हो ये वाले से। यहाँ पर ट्यूनिंग भी लिखा हुआ है और यहाँ पर फिलिप्स लिखा हुआ है और यहाँ पर छोटा सा फिलिप्स का लोगो बना हुआ है जो कि बहुत ही शानदार है। और आप इसका कंडीशन देख सकते हो कि बहुत ही अच्छी कंडीशन में, और आपको इसको पीछे से भी दिखाते हैं कि इसके पीछे क्या-क्या फंक्शन है। और आपने ये पूरा तो देख ही लिया है, सबसे पहले आपको पीछे से दिखाते हैं कि पीछे से ये, आ, इसके क्या-क्या फंक्शन है और कहाँ पर इसके कौन सी वायर लगती है। तो दोस्तों ये पीछे से देख सकते हो कि फिलिप्स का amplifier और cassettplayer. तो यहाँ पर लाइन इन, राइट और लेफ्ट, ठीक है। तो ये, ये जो वायर्स हैं तो ये यहाँ पर लगती हैं टेप वन और टू और टेप आउट, ठीक है। तो यहाँ पर अभी इसको लगा देते हैं, आपको दिखा भी देते हैं। और यहाँ पर ये चारों लीड्स यहाँ पर लगेगी, तो यहाँ पर हमने इसको लगा दिया है। और अगर हम यहाँ से बात करें तो जो ये वाले फंक्शन है ना, ये यहाँ पर फोनो लिखा हुआ है, तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर आप ग्रामोफोन की वायर इसके साथ अटैच करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप बात करें तो यहाँ पर फिलिप्स का लोगो और 230 वाल्ट का और 50 हर्ट्ज का ये है, ठीक है। टेप पंद्रह A W five six nine इसका मॉडल नंबर है। तो यहाँ पर इसका या तो सीरियल नंबर होगा double zero three eight eight nine. तो यहाँ पर 240 वोल्ट का लिखा भी गया है और पीछे से भी बहुत अच्छी कंडीशन में है ये। और यहाँ पर आप बात करो तो फिलिप्स मेड इन इंडिया, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मॉडल नंबर है one five A H seven double four slash double zero B, ठीक है। तो यहाँ पर इसके लगते हैं स्पीकर।
और स्पीकर ऐसे नॉर्मल नहीं लगते हैं, एक छोटा सा पार्ट आता है वो वायर के आगे लगता है, उसके बाद इसके अंदर स्पीकर लगेगा, ठीक है। वो भी मेरे पास काफ़ी क्वांटिटी में पड़े, अगर कोई भी किसी भी मेरे भाई को वो चाहिए तो वो दो सौ रुपये ईच आपको विद शिपिंग मिल जाएगा। तो यहाँ पर भी 240 वोल्ट लिखा हुआ और ये इन दोनों की वायर है, ठीक है। तो ये रहा पीछे से सभी फंक्शन और अभी आपको इसको प्ले करके दिखाते हैं कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है और आप मुझे बताना आपको ये कैसा लगा।
और दोस्तों मैं इसके अंदर कैसेट प्ले करने वाला हूँ जो कि बॉयफ्रेंड फिल्म की है, बहुत ही ज़्यादा रेयर कैसेट है और मुझे नहीं लगता कि इसके गाने यूट्यूब पे होंगे। अगर नहीं होंगे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना जी, मैं पूरा कैसेट यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा, ठीक है। और ये रहा इसका मास्टरपीस बॉयफ्रेंड का। अभी इसको डाल देते हैं इसके अंदर और इसको कर देते हैं हम प्ले।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आपको ये कैसेट पेयर और एम्पलीफायर कैसा लगा। और आज के लिए सिर्फ इतना ही, धन्यवाद।